हेलो दोस्तों, आज हम लोग इस वीडियो में बात करेंगे Teaching aptitude और इसमें हम लोग 25 सवाल को डिस्कस करेंगे स्पेशल एसटीटी के लिए और सेट नंबर आठ है। आगे बढ़ते हैं, एक नंबर सवाल देखते हैं, दिया गया है, आप किस छात्रों को पढ़ाना पसंद करेंगे? जो कक्षा में ध्यान से पढ़े, जो कक्षा में शांत रहे, जो जिज्ञासु हो, जो विनीत हो। तो वैसे ही छात्र को आप पढ़ाना पसंद करेंगे जो जिज्ञासु हो, जिनमें सीखने की रुचि हो, जो सीखना चाहते हैं, तो उनको आप आसानी से सिखा भी सकते हैं। तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर होगा। आगे बढ़ते हैं, दो नंबर सवाल देखते हैं, दिया गया है, शिक्षक ही समाज को उन्नति के मार्ग पर ले जा सकता है क्योंकि वह अपनी बात कम और समाज की बात अधिक सोचता है, भावी नागरिकों को सही मार्ग दिखा सकता है, इसलिए यह समाज के प्रति समर्पित होता है, वह भी एक सामाजिक प्राणी होता है। तो इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर क्या होगा, बी। भावी नागरिकों को सही दिशा निर्देश कौन देता है? एक शिक्षक ही देता है, इसलिए हम लोग कह सकते हैं कि शिक्षक ही समाज को उन्नति के मार्ग पे ले जा सकता है। तीन नंबर सवाल देखते हैं, बच्चों में विचार संयोजन की आदत डालने के लिए, देखिए यहाँ पे विचार संयोजन की आदत डालने के लिए यहाँ पे बोला जा रहा है, उन्हें गृह कार्य देना चाहिए, कक्षा में उनसे कार्य कराना चाहिए, उनसे निबंध लिखवाना चाहिए या उनसे वार्तालाप करना चाहिए। तो जो सबसे अच्छा तरीका होगा उनसे निबंध लिखवाना, जिससे क्या होगा, उनके विचार संयोजन बढ़ेंगे और आदत भी उनमें आएगी। चार नंबर सवाल है कि शिक्षक यानी शिक्षण की खेल विधि का अर्थ है, शिक्षण की जो खेल विधि होती है उसका अर्थ क्या हो सकता है? खेल क्रियाओं द्वारा शिक्षा, खेल क्रियाओं द्वारा मनोरंजन, खेल की शिक्षा, क्रियाशीलता पे जोर। क्या होगा इसका राइट आंसर? तो खेल यानी जो शिक्षण होता है उसमें खेल विधि का मतलब हुआ कि खेल क्रियाओं द्वारा शिक्षा प्रदान करना खेल के माध्यम से। देखिए पाँच नंबर सवाल देखते हैं, यदि कोई छात्र है जो आपसे दुर्व्यवहार करता है यानी अभद्र व्यवहार करता है तो आप क्या करेंगे? उसे दंड देंगे, उसके अंक यानी मार्क्स घटा देंगे, या उसका जो रिकॉर्ड है वो ख़राब कर देंगे आप, या उसका कारण जानने की कोशिश करेंगे कि आपके साथ ऐसा व्यवहार क्यों हो रहा है। तो सबसे जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी होगा, आप कारण पता लगाएंगे कि ऐसा क्यों हो रहा है और फिर उस कारण पता लगाकर उस समस्या का समाधान करने की कोशिश भी करेंगे आप। सिक्स नंबर सवाल देखते हैं, खेल खेल में शिक्षा से तात्पर्य है, यानी खेल खेल में शिक्षा से क्या आप समझते हैं, क्या मतलब हुआ इसका? खेल द्वारा शिक्षा प्रदान करना, खेल कराना, विद्यार्थियों में खेल की भावना विकसित करना, जीवन में खेल की भावना प्रदान करना। तो सिक्स का क्या होगा, इसका भी राइट आंसर हो जाएगा ए, खेल के माध्यम से शिक्षा देना।
देखिए सात नंबर सवाल देखते हैं, अच्छी पाठ्य पुस्तकों में विषय के संबंध में कैसा वर्णन होना चाहिए? देखिए अच्छी पाठ्य पुस्तकों में विषय के बारे में कैसा वर्णन होना चाहिए? विस्तारपूर्वक वर्णन हो यानी वर्णन होना चाहिए, केवल संक्षिप्त रूपरेखा होना चाहिए, केवल इतना पाठ्य सामग्री जो अतिरिक्त अध्ययन के लिए प्रोत्साहित करे, या केवल प्रश्न और उनके उत्तर होना चाहिए। तो इसका जो सुटेबल आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी होगा। आठ नंबर सवाल देखते हैं, पाठ्य पुस्तकों के जो विषय के अनुभवी अनु शिक्षकों द्वारा लिखी जाती है उनका ही चयन करना चाहिए। अनुभवी शिक्षकों द्वारा जो पुस्तकें लिखी जाती है उनका ही चयन करना चाहिए। क्यों? वह विषय का ज्ञान रखते हैं इसलिए वे अनुभवी होते हैं, या वह जानते हैं कि विद्यार्थी कहाँ पे और कब कैसे त्रुटि करता है, या वह विद्यार्थियों की पसंद और नापसंद को जानते हैं। तो देखिए ये तो जरूर जानेंगे अपने अनुभव के आधार पे कि विद्यार्थी कहाँ पे गलती कर सकता है और कब और कैसे, तो ये इस आधार पे ये लिखते हैं बुक भी। तो ऐसे ही बुक का भी हम लोग को मतलब शामिल करना चाहिए, चयन भी करना चाहिए। और नौ नंबर सवाल देखते हैं, दिया गया कि निरंतर आंतरिक परीक्षण से, देखिए निरंतर यानी लगातार आंतरिक परीक्षण से निम्नलिखित में से कौन सा लाभ सबसे अधिक होगा? महत्वपूर्ण है। इसके कारण छात्र पूरा वर्ष परिश्रम करते रहेंगे, इससे अनुशासन बनाए रखने में सहायता मिलती है, इससे छात्र अध्यापकों को अधिक आदर करते हैं, या इससे छात्र को अधिक अंक प्राप्त होंगे। तो देखिए जब निरंतर लगातार परीक्षण होते रहेगा तो छात्र यानी बिजी रहेंगे, व्यस्त रहेंगे और काम करते रहेंगे, यानी समय नष्ट नहीं होगा। तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर यानी इसके कारण छात्र पूरा वर्ष जो भी एकेडमिक ईयर है उसमें परिश्रम करते रहेंगे, अपना काम करते रहेंगे सही तरीके से। दस नंबर सवाल देखते हैं कि हाई स्कूल कक्षा में, हाई स्कूल की यहाँ बात की जाए, कक्षा में अध्यापक को आवश्यकता होती है, किस चीज़ की आवश्यकता होती है या क्या करने की आवश्यकता होती है? निरंकुश प्रकार के नियंत्रण का प्रयोग करने की, पूर्णतः छूट देने की, या प्रजातांत्रिक प्रकार के नियंत्रण का प्रयोग करने की, या नियंत्रण नहीं प्रयोग की। तो देखिए हाई स्कूल की बात है तो उसमें क्या करना होगा, प्रजातांत्रिक प्रकार के नियंत्रण का प्रयोग करने की आवश्यकता होती है एक अध्यापक को। देखिए ग्यारह नंबर सवाल देखते हैं कि प्रोग्राम सीखने के महत्व हेतु निम्नलिखित में से कौन सा उचित है? प्रोग्राम सीखने के महत्व पर गोष्ठी करना, छात्रों को प्रोग्राम तैयार करने का अभ्यास कराकर, छात्रों को प्रोग्राम द्वारा कक्षा में शिक्षण देना, या प्रोग्राम सीखने पर भाषण का आयोजन करना। तो सबसे इसका सुटेबल आंसर क्या होगा? तो ऑप्शन नंबर सी होगा, नहीं छात्रों को प्रोग्राम द्वारा कक्षा में शिक्षण देना।
बारह नंबर सवाल देखते हैं कि प्रोग्राम विधि से सीखने में निम्नलिखित में से मुख्य क्या होती है? छात्रों को केवल पुस्तक की की ज्ञान होता है, एक ज्ञान होता है। यह केवल यांत्रिक विधि द्वारा सीखना होता है। इसमें अधिक समय नष्ट होता है। इसमें शिक्षक के व्यक्तित्व का प्रभाव छात्र पे नहीं पड़ता है। तो यही बात सही है, ऑप्शन नंबर डी ही इसका राइट आंसर होगा। तेरह नंबर सवाल की प्रोग्राम विधि का लाभ केवल उन देशों में संभव है जहाँ पे मशीनों की संख्या अधिक हो, जहाँ पे छात्रों में पढ़ने की रुचि हो, जहाँ शिक्षकों को प्रोग्राम बनाने का ज्ञान हो, या उपरोक्त में से जो सभी पाई जाती है। तो ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर होगा, ये सभी होना चाहिए, तभी वो प्रोग्राम विधि भी सफल होगा। ग्यारह नंबर यानी चौदह नंबर सवाल देखते हैं। नई तरह की शिक्षा व्यवस्था या मुक्त शिक्षा पत्राचार पाठ्यक्रम आदि का उचित है। क्यों उचित है? कि बेरोजगारी कम करने की दृष्टि से, निरक्षरता कम करने की दृष्टि से, शैक्षिक अवसरों की समानता बढ़ाने की दृष्टि से, या शिक्षा पर होने वाले खर्च को कम करने की दृष्टि से। तो चौदह का क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर? तो ऑप्शन नंबर सी होगा शैक्षिक अवसरों की समानता बढ़ाने की दृष्टि से। पंद्रह नंबर सवाल देखते हैं। प्राथमिक स्तर पर शिक्षा का माध्यम मातृभाषा होना चाहिए क्योंकि, क्यों होना चाहिए? प्राथमिक स्तर पे पूछा जा रहा है। इसमें देश प्रेम की भावना विकसित होती है, इससे बच्चों को पाठ्यक्रम समझाने में सुविधा होती है, इससे मातृभाषा के विकास में सहायता मिलती है, इससे अध्यापन कार्य सरल हो जाता है। तो पंद्रह का क्या होगा इसका राइट आंसर? तो इससे क्या होगा, बच्चों को पाठ्यक्रम समझाने में सुविधा होती है, इसलिए प्राथमिक स्तर पे जो शिक्षा का माध्यम होना चाहिए वो मातृभाषा ही होना चाहिए। देखिए सोलह नंबर सवाल देखते हैं कि भारतीय परिस्थितियों में कौन सी भाषा भाषा जो है उच्च शिक्षा का सर्वोत्तम माध्यम बन सकती है। यहाँ पे देखिए सर्वोत्तम माध्यम बोला जा रहा है हिंदी, अंग्रेजी, क्षेत्रीय भाषाएं, मातृभाषा। तो सोलह का क्या होगा इसका राइट आंसर? तो यहाँ पे ये होगा यानी हिंदी। यहाँ पे देखिए प्राथमिक कक्षाओं में स्त्रियों का अध्यापन कार्य करना अच्छा है क्योंकि प्राथमिक स्तर पे यानी महिलाओं का अध्यापन करना, उसमें शिक्षण करना अच्छा माना जाता है। क्यों? क्योंकि वह माँ का स्थान ले लेती है, उनका कंठ जो है मधुर होता है, शिक्षण स्त्रियों के लिए अच्छी नौकरी है, या वे एक गाना गा सकती हैं। तो देखिए सत्रह का क्या होगा, क्योंकि देखिए छोटे छोटे बच्चों को पढ़ाना है तो ऑप्शन नंबर ए ही इसका राइट आंसर है, वह माँ का स्थान ले लेती हैं। यहाँ पे महिलाओं की बात की जा रही है तो ये प्राथमिक कक्षाओं के लिए स्त्रियाँ ही सबसे अच्छा माना जाता है, उनका ही शिक्षण।
देखिए अठारह नंबर सवाल देखते हैं, कुछ वर्षों बाद किताबों को बदलना चाहिए क्योंकि, क्यों बदलते रहना चाहिए? उसी किताब को पढ़ाते पढ़ाते शिक्षक उब जाते हैं, लेखक को लिखने का अवसर मिलता है, इससे नई किताबों को अधिक चित्र होंगे या इससे ज्ञान में वृद्धि होगा। तो क्या होगा इसका राइट आंसर? तो इससे क्या होगा कि नए नए किताबें आएंगे, नई नई बातें सीखेंगे तो आपके ज्ञान में वृद्धि होगी। तो ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर होगा। उन्नीस नंबर सवाल देखेंगे, कार्य करके सीखना उपयोगी है क्योंकि, जो कार्य करके सीखना उपयोगी क्यों माना जाता है? बच्चे करके अधिक अच्छा समझते हैं, यह अधिक रुचिकर होता है, बच्चे क्रियाशीलता पसंद करते हैं, बच्चे यानी इससे बच्चों को व्यस्त रखने में सहायता मिलती है। उन्नीस का क्या होगा कि देखिए बच्चे जो होते हैं क्रियाशीलता बहुत ज़्यादा अधिक पसंद करते हैं, तो इसलिए कार्य करके सीखना सबसे उपयोगी माना जाता है। बीस नंबर सवाल देखते हैं, विद्यार्थियों की प्रगति यानी प्रगति पत्रिका तैयार कर की जानी चाहिए, जिससे क्या होता है, यहाँ पे प्रगति पत्रिका तैयार करने से क्या होगा, छात्रों की उनकी संप्राप्ति का पता लगेगा, छात्रों की संप्राप्ति का प्रधानाध्यापक, अभिभावक, छात्रों का पता चल जाएगा, यानी उनको पता चल जाएगा। प्रगति पत्रिका के आधार पर ही उनके विशेष शिक्षा हो सकेंगे या छात्रों की जो कमी है उसे दूर किया जा सकता है इसके माध्यम से। तो ऑप्शन नंबर इसका जो बी होगा वो राइट आंसर होगा। इससे पता चलेगा प्रगति का आपको, मतलब आपके बच्चे के बारे में सबको पता चल जाएगा। कोई भी अध्यापक तभी अपने लक्ष्य में सफल होगा जब वह, कोई भी अध्यापक यहाँ पे दिया गया है कि अपने लक्ष्य में सफल हो सकता है जब वह क्या करेगा, छात्रों को अनुशासन में रखेगा या छात्रों को अपने शिक्षण से प्रभावित कर सके या समय से कक्षा में या छात्रों के हित को ध्यान में रखे। इक्कीस का क्या होगा, तो कभी भी आप सफल होंगे अपने लक्ष्य में जब छात्रों के हित को ध्यान में रखकर कोई भी कार्य करेंगे, शिक्षण करें या कोई भी एक्टिविटी कराएं। इक्कीस नंबर सवाल देखते हैं, छात्रों की उत्तर पुस्तिकाओं की जांच उनके अध्यापक को नहीं बल्कि अन्य अध्यापकों को करना चाहिए। ऐसा करने से क्या होगा, छात्रों को अधिक अंक मिलेंगे, छात्रों को अपने ज्ञान की असलियत का पता चलेगा, छात्रों को साथ यानी छात्रों के जो साथ है अन्याय और पक्षपात नहीं होगा, छात्रों का आत्मविश्वास बढ़ेगा। तो यानी बाईस का क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर। तो देखिए जब आपको मतलब जानेंगे नहीं, शिक्षक जो जानते नहीं है, तो इसमें क्या होगा कि पक्षपात और अन्याय आपके साथ नहीं हो सकता है। सबको जो जैसे लिखा है उसको वैसे ही हिसाब से नंबर मिल जाएगा।
देखिए तेईस नंबर सवाल देखते हैं कि कोई छात्र आपकी खुशामद देखिए खूब करता है तो उसे रोकने के लिए आप क्या करेंगे? उसे कह देंगे कि खुशामद से कोई लाभ होने वाला नहीं है या नहीं होगा, उसे अभिभावक से इसकी शिकायत कर देंगे या उसे दंडित करेंगे या उसके प्रति उदासीनता दिखाएंगे। तो राइट आंसर होगा डी, उसके प्रति आप उदासीनता दिखाएंगे कि खुशामद करना ये अच्छी बात नहीं होती है। चौबीस नंबर सवाल देखते हैं कि आपके विचार से पाठ्यक्रम, एक शिक्षक होने के नाते आपके विचार से पाठ्यक्रम क्या होता है? छात्र की रुचि के अनुसार होना चाहिए या ऐसा हो जो छात्र की और यानी उनके क्षमता के अनुसार बदला जा सके, यानी इच्छा के अनुसार या रुचि के अनुसार बदला जा सके, या छात्र की क्रियाशीलता का सदुपयोग करने वाला हो, या उपरोक्त में से सभी। तो यानी चौबीस का ऑप्शन नंबर डी ही इसका राइट आंसर होगा। आज का लास्ट सवाल होगा, छात्रों में स्व अध्ययन का विस्तार यानी विकास करने हेतु आप क्या करना उचित समझेंगे? स्व अध्ययन के महत्व पे भाषण, छात्रों की रुचि अनुसार पाठ्य सामग्री देना, विद्यालय में स्व अध्ययन हेतु स्थान की व्यवस्था करना, या उपयुक्त सभी बातों पे ध्यान देंगे। तो ये सभी बातें आप कर सकते हैं, सब सही है। तो इसका राइट आंसर डी होगा। तो ये थे पच्चीस सवाल। अगर वीडियो पसंद है तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। आपका वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।